कि हूं भात करते हैं से coordinator condition और coordinating connection और subordinating connection coordinating connection को समझना पड़ेगा आपको इसको मिठा के लिखता हूं कि conjunction जो हैं दो तरह के हैं एक तो हो गया आपका को ओर्डिनेटिंग को ओर्डिनेटिंग को ओर्डिनेटिंग को ओर्डिनेटिंग को ओर्डिनेटिंग को ओर्डिनेटिंग को अब बताएए समन्नुए को ओर्डिनेशन किसके बीच में होता है बरावर हैसियत के लोगों के बीच में एक राजा का दूसरी राजा से कोडिनेशन, एक मंत्री का दूसरे मंत्री से कोडिनेशन, एक नौकर का दूसरे नौकर के साथ कोडिनेशन, तो कोडिनेशन के लिए बरावर हैसियत का होना जरूरी होता है, सबोडिनेशन क्या होता है, आग्या पालन होता है, तो subordination या आग्या पालन के लिए एक का बड़ा और दूसरे का छोटा होना जरूरी है तो यह जो इधर के तरफ वाले जो हमने conjunctions लिखे हैं यह coordinating conjunctions हैं यह coordinate करते हैं यह ऐसी दो इकाईयों को जोडने का काम करते हैं जिनका grammatical status equal होता है जिनकी grammar सल्मंदी हैसित बड़ाबर होती है इसका क्या अरत इसका यह है कि नाउन प्रनाउन एक जैसे चीज़नाषा नाउन प्रनाउन को नउन प्रनाउन और गेlig Да advec tive से जोड़ते हैं वह उपको वोगत से जोड़ते हैं integr Lu again या दो वह स्थेूट होनी चाहिए coordinating donations हमेशा ऐसी दो नहीं के जोड़ते हैं जिन दो का ओक्राव ट्रेॉब法 एकरण संबंधन पहचांग हो ना 언제ow 閉 elemen provision कोडीन की संक्षन का में अगर आप देखें राम क्या है नाउन है मोहन क्या है नाउन है एक रहते नाम को दूसरे नंज से अनगे जोडा है रगा वे अब आप सेंटेंश पढ़ेंगे आगे की वीडियो में बताऊंगा च्पूरा गेंगेंद मृइन में अब葉 जोड़ा बराबर हैसियत दो में जोड़ा बंग संद अब हैं मैंने आगे की वीडियो में सपस्ट होगा अभी आपको यह जानना जरूरी है कि कोडिनेटिंग कंजंशन हमेशा ऐसे दो एकाईयों को जोड़ता है दो यूनिट्स को जिनकी ग्रैमेटिकल स्टेटस सेम हो बात अब सबॉर्णेटिंग कंजंशन की करें अगर तो सबॉर्ण यह मेंन कलाओ सब्सेया को और अभी तो यह जो जोडने का काम करते हैं यह जबकि को को बंशन को इक तैसे वाले items को जुड़ते हैं तो इस तरह से हमारे शब्दों की जो पहचान की कड़ी थी वो खत्म हुई और हमने यह समझा कि अंग्रेजी भाषा नोतरह के शब्दों से मिलके बना हुआ है और यह जो नोतरह के शब्द हैं क्या है और इनकी पहचान क्या है इनका फंक्शन भी थोड़ा बहुत आपने जान लिया अब हम आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा एक दूसरे चीज की करते हैं इस कड़ी में अगले पढ़ाओ की और पढ़ाओ क्या है तो अगला पढ़ाओ ये है की भाशा जो है भाशा की वाशा कि से मिलके बनए है शब्दों से मिलके बना हुआ है तो सब्धों को जानना जरुरी थाशंडों अनकी पहचान रहे परफS sector अब क्या भाशा के अलग अलग package नहीं होते हैं भाशा का अलग अ आपने घर से दूर रहके और तयारी करते हैं किसी शहर में जाके और कमरा लें लेते हैं तो वह सब्जी लेने जो घूर जाते हैं तो य sets तो कभी DR, भी कभी 500 ग्राम सब्जी लिया आपने कभी ज्यादा आपने आधा किलो सब्जी ले ली कभी और भी ज्यादा आपने सब्जी ले ली आपने दो किलो सब्जी ले ली किसी दिन पाटी वाटी करनी है किसी का बहत्रे वठते है तो आपने पांच किलो की सब्जी ले ली पर सब्जी तो ये भी है वेजिटेबल सब्जी ये भी है वेजिटेबल सब्जी ये भी है और वेजिटेबल सब्जी ये भी है पर ये सब्जी का छोटा पैकेट है ये सब्जी का थोड़ा बड़ा पैकेट है सब्जी का ये बड़ा पैकेट है तो सब्जी तो सब्जी का कोई पैकेट छोटा है कोई बड़ा है वैसे ही भाषा जो है ना भाषा की छोटे बड़े पैकेट्स होते हैं भाषा की छोटी बड़े स्तर लेवल्स होते हैं इकाईयां होते हैं फॉर इक्जांपल उदारन के लिए मैंने लिखा कि रोहन यह भाषा है कि नहीं है रोहन भाषा है रोहन जो है भाषा है हमने लिखा रोहन के बड़े भाईया रोहनस एल्डर मिल्डर रोहन के बड़े भाईया किया यह भाषा नहीं है कि इसका मीनिंग है अर्थ है तो भाशा है मैंने लिखा कि जैसे एक सिंटेंस हमने उधर लिखा था कि रवी नोज रवी जानता है कि तुम क्या चाहते हो तो यह सबजी के बड़े और छोटे पैकेट्स हो सकते हैं वैसे ही भाशा के बड़े और छोटे पैकेट्स हो सकते हैं अब जैसे यह लिखा हुआ है रवी नोज रवी जानता है what you want जो तुम चाहते हो तो भाशा यह भी है पर क्या भाशा के यह अलग-अलग पैकेट्स है रोहन छोटा पैकेट्स है इससे बड़ा पैकेट्स है रोहन इल्डर ब्रदर रोहन का बड़ा भाई एक और हम भाशा का अस्तर या लेवल देख रह है ना इन लेवल में अंतर क्या है कि देखिए रोहन इंडर जैसे यह तो एक वरड हो गया एक शब्द यह रोहन इल्डर ब्रदर रोहन का बड़ा भाई एक कई बताए तो मैं बताऊं या रहा है अब जाके बात क्या हुई पूरी तो एक से अधिक शब्दों से मिलके बना है अगर भाशा का वह अस्तर एकाई पैकेट और पूरा आर्थ नहीं देता है पूरी बात नहीं कहता है तो ऐसे एकाई को हम क्या बोलते हैं फ्रेज कि ये वाली इकाई थी इसको हम क्या बोलते हैं वर्ड वर्ड फ्रेज और यह वाली इकाई की बात करते हैं यह भी एक से अधिक शब्दों से मिलके बना है और इसके बारे में लेखे कि रवी नोज रवी जानता है वोट यूट जो आप चाहते हैं और इसके अंत में फुल स्टॉप है या साइन अफिक क्वेशन क्वेशन मार्क है या साइन अफिक्स्क्लामेशन है और सबसे बड़ी बात यह बात पूरी तरह कहता है कोई बात को पूरी तरह कहता है रवी जानता है रवी नोस जो तुम चाहते हो रवी जानता है जो तुम चाहते हो पूरी ब बात कहता है ऐसा भाशा के इस हिकाई को हम क्या बोलते हैं सेंटेंस बोलते हैं अम आफ इसको क्या बोलते हैं सेंटेंस कि समझ न यहां एक चीज़ और des humans रवी जानता है कि अब केवल में इस पार्ट को लोन हिए लविए नोज सिर्फ इस पार्ट को को लिया जाया कि रवी नोज रवी जानता है तो यह क्या है कि इसमें सब्जेक्ट है रवी नोज है जानता है वह एक चीज़ आपको और बता दें हाला कि आगे चल के बताना होगा अच्छे से बताएंगे कि जो सेंटेंस होता है ना उसमें सब्जेक्ट होता है एक वह होता है सब्जेक्ट क्या होता है पता चल जाएगा रवी नोज जानता है रवी सब्जेक्ट होता है और नोज जानता है वह होता है चलिए छोड़ी रवी नोज रवी जानता है अगर इसको लें आप रवी नोज तो अगर किसी सेंटेंस का चाहे वो फ्रेज में भी हो सकता है किसी फ्रेज का एक ऐसा टुकड़ा लें जो लगबग बात पूरी तरह कहता है तो उसको पूलते हैं क्लॉज तो रवी नोज यह क्लॉज है ओझार उसको ईदlaw जो तुम चाहते हो यह पहला है जिता है याद रखेगा। अगारा पूरी तरह के दिया है तो क्या हो गया हूँ- हो सेंटेंस देटुकड़ा जो बात पूरी तरह लगबग कह रहा है जिसमें एक subject और एक verb component होता है और अकेला स्वतंत्र नहीं होता किसी का हिस्सा है टुकड़ा होता है तो भाषा के ऐसी काई को हम क्या बोलते हैं ऐसी काई को हम clause बोलते हैं तो हमें यह पता चल गया कि भाषा के अनेक अस्तर हो सकते हैं डिफन लेवल्स हो सकते हैं भाषा के भाषा में अनेक काया हो सकते हैं छोटी बड़ी तो भाषा की सबसे छोटी काई क्या है वर्ड भाषा के उससे बड़ी काई फ्रेज उससे बड़ी काई क्लॉज उससे बड ऐफ गशन काना दो तो माशा का एक अस्तर न देखा फ्रीजद अब आद्ट एक स्टर ने संटेंस और भाशा का एक अस्तर हमने जो देखा वो था clause चीक है हमने सबसे पहले word के बारे में पढ़ा भासा की जो सबसे छोटी काई सबसे छोटा अस्तर है word इसके बारे में पढ़ा और इसके बारे में यह पढ़ा कि यह कितने तरह के होते हैं नो तरह के होते हैं कौन-कौन से तो नाउन प्रोनाउन एड्जेक्टिव और डिटर्मिनर और वर्ब और एड़ वर्ब और प्रेपोजिशन और कंजंक्शन और इंटर्जक्शन और यह जो नौ तरह के शब्द हैं इन सब्सक्राइन कि परिचेह प्राप्त किया इनका काम पहचानिंक इनका सभाव क्या है अब अगे बढ़ते हैं और हम टॉपर ऐसे तो नहीं हुआ न मैंस तो मैंने किया होगा मैंस आता है थ्री प्लस वन फूर होता है मुझे पता है बावजूद इसके मैंने इसको अलग-अलग लिखा है उसका रीजेन है उसका कारण है वो आपको पता चल जाएगा फ्रेजस कितने तरह के होते हैं तो तीन और यह चार तरह की कौन-कौन से तो नाउन फ्रेजws फ्रेज के लिए मैंने चलिए पूरा लिख देते नाउन फ्रेज एड्यक्टिफ फ्रेज और एड़ फ्रेज और चौथा होता है प्रिपॉजिशन फ्रेज तो यह आपके फ्रेज़े चारत रखें तो इन आप चारत रखें की पहचान और इनका फंक्शन अब हमें यह जानना हो तो नाउन फ्रिज क्या है एड्रिक्टिव फ्रिज क्या है प्रिपोजिशन फ्रिज क्या है आई यह जानते हैं इसके बारे में हम इनके बारे में तो जानी चुके हैं तो अभी इनको मिटा देते हैं और जड़ा देखते हैं मैं लिखता हूं कुछ फ्रेजस को देखेगा दा किंग औफ एक पिंग ओफ इजप्ट इजप्ट किसको बोलते हैं में श्रेक देशन तो दा किंग ओफ इजप्ट का मतलब हो गया इजप्ट का राजा अना माई एल्डर ब्रदर मेरे मेरे बरे भाई दबोई हूँ वोन द फर्स्ट प्राइज लड़का जिसने पहली पुरस्कार जीती अगर्ल बिदाउट हैंस एक लड़की जिसका कोई हाथ नहीं था बीना हाथों वाली लड़की और माई ड्रेम्स मेरे सारे सपने यूर अंकल आपके चाचा जी जिरा इनकी बड़ टू मच नोइज बहुत ज़्यादा शूर स्वराबा एनफ मनी पर्याप पैसा अगुड टीचर एक अच्छे सिक्षक अब जरा इंकी बात करें अगर आप अगुड टीचर एक अच्छा सिक्षक अगुड टीचर एक अच्छा सिक्षक एनफ मनी पर्याप पैसा तकिंग अफ इजिप्ट इजिप्ट का राजा माई इल्डर ब्रदर मेरे बड़े भाई दा बॉय वो लड़का जिसने जीता पहला पुरसकार जीतने वाला लड़का पूरी बात तो नहीं होई ना लड़का जिसने पहला पुरसकार जीता क्या उसके बारे में तो लड़का जिसने पहला पुरसकार जीता वो आया है वो आयगा वो मेरा दोस्त है तब ना बात पूरी होगी अब यह बात hands बिना हाथ वाली लड़की all my dreams मेरे सारे सपने यूरंकल आपके चाचा जी टूमच नौइज बहुत जादा शूर हंगामा अच्छा आप अगर देखें हैं तो इसमें किसी ने किसी विक्ति या किसी ने किसी वस्तोगी संबडी और संथिंग की बात की जरी और संबडी और सं केजी के तो किंग फिजेट इजिप्ट का राजा इसमें में राजा की बात वरी है आखें बड़ी बड़ी होगी थी माइथ ब्रदर मेरा बड़ा भाई में मड़क्या ए ब्रॉदर भाई की बात वरी थे बोई वोंन परस प्राइज लड़का जिसने पहला पुरसकार इसमें सपनों की बात हो रही है और इसे इन वह रही है। किसी वस्तु की बात हो रही है और कि दी कोई somebody or something कोई व्यक्ति है कोई वस्तु क्या होता है नाउन पुडाउन होता है यह teacher money king brother और इन phrases के अंदर जो main word है जिनकी चर्चा हो रही है teacher noun है money noun है king noun है brother noun boy noun है girl noun है dreams noun है uncle noun है noise noun है तो ऐसे phrase जिनके main word noun हो जिन जिस phrase में किसी चर्चा हो किसी व्यक्ति वस्तु की चर्चा हो ऐसे phrase को हम noun phrase बोलते हैं इनको क्या बोलते हैं noun phrase तो यह आपके हो रहे noun phrase यह हमने noun phrases की examples दिये हुए है तो एक phrase हो गया कि noun phrase noun phrase की पहचान हो जाएगी noun phrase में main word noun होगा noun phrase हमेशा किसी व्यक्ति वस्तु के बारे में बातचीत करेगा यह noun होता है यह noun है सारे सारे के सारे के हैं noun है चुकि एक से अधिक शब्द से मिलके बने इसलिए फ्रेज बोलते हैं तो है noun noun word noun phrase बोलें यह noun है समझ रहे है ना इसमें किसी व्यक्ति वस्तु की बात हो रही है noun phrase है अब हम बात करते हैं adjective phrase की आपको याद होगा जब हमें पीछे पढ़ा था हमने वौट्स के बारे में तो adjectives के बारे में पढ़ेते हैं हम लोग adjectives क्या होते हैं वो किसी noun pronoun की चर्चा करते हैं कि कोई व्यक्ति है कोई वस्तु है वो किस प्रकार का लंबा चोड़ा उंचा नीचा गरीब अमीर मजबूत कमजूर लाल पीला उजला सावला अच्छा बुरा यह सब्द क्या होते हैं fix phrase होते हैं अब मैं समझाता हूं आपको एड्जेक्टिव फ्रेस के कुछ ग्जामपल्स लिखते है कि मैं इसको मिठा दो हाना मैं इसको मिठा दो कर आभ ऐसशा करें एक्टिव लेक्टे अधर में तो एक्षिते फिरिश में हैं?", आह वेरी होट बहुत गरम एक्स्ट्रेम ली हर्ड बहुती कटिन फेर्ली रिच टिक था कमेर बच तू हेवी काफी ज्यादा भारी दिफिकल्ट इनफ काफी प्रयाप धंक से डिफिकल्ट बहुत कटिन वही को गुट बहुत अच्छा जरन की बात करें है वेरी होट बहुत गरम इसमें किसकी बात रही गरम एक्स्ट्रेमली हाड बहुत कटिन किसकी बात रही है कटिन की फियर ली रिच ठीक टाक डंग से अमीर काफी अमीर अमीर की बात हो रही है मच टू हेवी काफी ज्यादा हेवी भारी इसमें भारी की बात हो रही है difficult enough कठिन पर्यापत रूप से पर्यापत रूप से कठिन difficult की बात हो रही है कठिन की बात हो रही है वेरी गुट बहुत अच्छा इसमें अच्छी की बात हो रही है यह एक किसका जवाब दे रहे हैं यह जवाब दे रहे हैं किस प्रकार का किस प्रकार का बहुत गरम किस प्रकार का extremely hard काफी कथिन किस प्रकार का fairly rich काफी अमीर किस प्रकार का much too heavy काफी भारी किस प्रकार का difficult enough प्रयाप्त कथिन किस प्रकार का very good बहुत अच्छा तो किस प्रकार का जवाब कौन देता है हमने वोड में पढ़ा है वोड पढ़ रहे थे तो एड्जेक्टिव के बारे में जब हम पढ़ रहे थे तो उसमें बात हुई थी किस प्रकार का यह जवाब देते हैं किसी व्यक्ति वस्तू के बारे में बताते हैं किस प्रकार का गर तो हमने नाउन फ्रेज देख लिया और हमने अब एड्जेक्टिव फ्रेज भी देख लिया एड्जेक्टिव फ्रेज में में वर्ड एड्जेक्टिव होता है एड्जेक्टिव किस प्रकार का इसका जवाब देता है अब हम बात करें किसकी एड्वर्ब फ्रेज की और एड इसको मिटाते है आपने जोड़ी में चीज देखा होगा इंजक्टिव में की मेन वर्ड जोड़ी था और उसे जो झेडीटिव के बात हैं टिवाम साहे हैं थे तो उभी हम चल्चा के पीछे शब्네 के बारे में कि जब भी हम एक een है फिलाल हम एडभा फेज की बात कर रहे है कि एडवाब कैसा होता है इसके में एक्जाम्पल्स लिखता हूँ एड़ फेज कछे just now इस बिलकुल अभी इस राइट देर बिलकुल वहीं वेरे ऑफ्टन अक्सर very slowly बहुत धिरे-धिरे much to much to slowly बहुत धिरे-धिरे extremely fast काफी तेजी से very well काफी अच्छे धंग से और क्या बात करें तो three days ago तीन दिन पहले जरा देखें इन फ्रेजिस को इन फ्रेजिस को जरा देखें just now, बिल्कुल अभी किस चीज़ का जवाब दे रहा है कब कब भीया? just now, बिल्कुल अभी कहाँ? right there, बिल्कुल वहाँ कब? कितनी बार? very often प्रायर, अक्सर very slowly किस धंग से? किस धंग से? तो very slowly, बहुत धीरे-धीरे किस धंग से? किस धंग से? much too slowly, बहुत ही जादा धीरे-धीरे किस धंग से? किस धंग से? तो extremely fast, बहुत तेजी से fast adverb होता है, extremely fast, बहुत तेजी से किस धंग से? किस धंग से? तो very well, काफी अच्छे से कब three days ago, तीन दिन पहले आप देखी इन phrases को phrases इसलिए हैं क्योंकि अधूरे हैं पूरी बात नहीं कहते हैं और ये phrases ऐसे हैं जो कब कहां किस धंग से? क्यों कितनी बार आधी का जवाब दे रहे तो कब कहां क्यों किस धंग से का जवाब देता है उसको एड़ बोलते हैं पीछे हमने पढ़ा था कि एड़ वर्प्स जोते हैं ऐसे शब्द होते हैं जो कब कहां क्यों किस धंग से का जवाब देते हैं तो जब यह कब कहां कियों किस जंग से का जवाब दे रहें यह नहीं एडवर्ब हैं और चुकि यह फ्रेज हैं इसलिए मिनको एडवर्ब फ्रेज बोलेंगे तो यह हो गया एडवर्ब फ्रेज एडवर्ब फ्रेज और एडवर्ब फ्रेज जो होते हैं वह कब कहां कियों कि लोली बहुत दिरे एक्स्ट्रिमली वेल बहुत ही अच्छे से त्री देज अगो तिन दिन पहले वैसे अगर आप देखें तो इन फ्रेजेस के अंदर जो मेन या लीडिंग वर्ड होगा हेड़ वर्ड होगा वो नाओ धेर ऑफिन स्लोली फास्ट्व वेल अगो यह होते हैं तो हुब्र समय मेय और लीडिंग वर्ड होता है और सबसे बड़ी बात है पहचbane कि आपके रहें अब हम अब हम क्या देख रहें की चिंट अवस्तो कि पोद काराता है इड्जेक्टिवी प्रणायर करका चब आप करता है किस पूंध करता है यह अलग से लिख है靠 अपर पोजिशन फेज क्योंकि नामगे साथ से काम करते हैं लेकिन प्रेपोजिशन फ्रेज प्रेपोजिशन का काम नहीं करता प्रेपोजिशन फ्रेज आक्शली या तो किसी एडवाब का काम करता है या किसी एड़ेक्टिव का काम करता है इसलिए मैंने इसको अलग से लिखा है नाम प्रेपोजिशन फ्रेज है पर काम प्रेपोजिशन का नहीं है काम किसी एडवाब याड़ेक्टिव का है प्रेपोजिशन फ्रेज किसको बोलते हैं कैसे होते ह आई इनको देखते हैं हम लोग प्रेपोजिशन फ्रेज जो होता है वो अभी जब हम प्रेपोजिशन पढ़ रहे थे तो प्रेपोजिशन में हमने क्या देखा था कि जैसे इंदर रूम कमरे में अगल एक लड़की विद टू हैंड्स नहीं सौरी टू हैंड्स होते हैं ना बाहों वाली लड़की थेनः दे की इंग ओफ ach Ñपक इंग फॉत पार्टली पुत्रा पाटली पुत्रा का राजा है नहीं हुआ अा विद के कियर विद के मतलब साधानी से ठीक है और और मन्दे वाएंगे मंडे को एंगे यह परेपोजिशन यह परेपोजिशन ए प ठीक है जी तो यह आपके प्रेपोजीशन हो गया है और एक चीज़ बताएए कि प्रेपोजीशन की पहचान क्या है तो प्रेपोजीशन की पहचान यह है कि प्रेपोजीशन के बाद हमेशा क्या आते हैं नाउन या प्रोनाउन आते हैं तो अभी झाले लोड़ लिखते हैं अगिफ्ट एक उपहार फॉर कि यूँ आपके लिए इसमें फार क्या है फॉर एक प्रेपॉजिश्टिन इप्रेपॉजिशशन अन है प्रेपॉजिशन के है नावन किसी चीज का नाम है OWS किए प्रोजिशन इसके लगात पाड़ी पुत्र जगा का में नावन है विद केर केर इंधता साउधानी एक चीज साउधानी तो प्रेपोजिशन के बाद एक नाउन आया है फॉर फॉर के बाद यू प्रोनाउन आया है तो प्रेपोजिशन की पहचान ही है कि प्रेपोजिशन के बाद हमेशा कोई नाउन या प्रोनाउन आता है और यही जो नाउन प्रोनाउन आते हैं ना और यह प्रेपो और पार्टली पुत्रा यह प्रेपोजिशन फ्रेज है विद केर यह प्रेपोजिशन फ्रेज है यू फॉर यू यह क्या है प्रेपोजिशन फ्रेज है तो प्रेपोजिशन फ्रेज में प्रेपोजिशन होता है और उसके बाद आने वाला उसका नाओन या प्रोनाओन आता ह उनको हम प्रेपोजिशन फ्रेज बोलते हैं प्रेपोजिशन फ्रेज एडवाब का यह एडजेक्टिव का काम करता है कैसे आप जड़ा देखिए ऑन मंडे कब कब तो सो मुआर को कहां तो इन दरूम कमरे में प्रेपोजिशन फ्रेज यहां देखिए बिदाउट हैंड्स बिना हाथों वाली यह क्या है प्रेपोजिशन फ्रेसल लड़की की चर्चा कर रहा है गिए और नाउन की चर्चा करने वाला लड़की कि लड़की किस प्रकार की तो बिदाउट हैंट किस प्रकार की किस प्रकार की और किस प्रकार की चर्चा जो करता है उसको क्या बोलते हम एड्जेक्टिव बोलते हैं इधर देखिए ड्वाब का काम कर रहे हैं इधर यह एड्जेक्टिव का काम करने तो किस प्रकार का जो बताए वो क्या होता है एड़िक्टिव होता है उसी तरह से विद केर किस धंग से तो सावधानी से तो यह बता रहा है किस धंग से सावधानी से विध केर तो किस धंग से जो जवाब देता है वह क्या होता है एड़ वर्व होता है तो यह आपका एड़ॉब हो गया गिफ्ट उपहार किस प्रकार का उपहार फॉर यू आपके लिए तो यह प्रेपोजिशन फ्रेज है जो किसी नाउन की चर्चा कर रहा है गिफ्ट के बारे में बता रहा है कि गिफ्ट किस प्रकार का तो आपके लिए तो किस प्रकार का जो जवाब दे वो क्या होता है तो आप क्या देख रहे हैं कि जो प्रेपोजिशन फ्रेज हैं या तो क कब कहां किस भंड करने सोरी ब्सक्राइब का जबाब कर रहें किस प्रकार का लॉप lubun Jr किसी नाउन तो होते हैं या तो लॉप का काम करते हैं कब कहां कि is जोफिछ चाइब कर देते हैं रहर पोसुंश्टाइक प्रकार का यह बताते हैं लिए आटार काम करते इंक्स लटक्तर और करते हैं किस प्रकार सब्सक्राइब कर रहे तो प्रेपूजistas नाम भले प्रेपेजिशन काम इसका काम डॉकित ile लिए मैंने लिखा था तो इस तरह कि वो सकते हैं नोनफे एडिक्टिफ मेज़ और एड़व उए फ्रेज के बारे में आपась ने समझ लिया जूज लिए अब थोड़ा चर्चा को आगे बढ़ा दे और सरे करते हम भाशा कि अगले अस्तर की अगले लेवल लगले packet के वारे में रो क्या है वह है sentence कि sentence क्या होता है मैं मिठाता हूं इसको कि कि